अगर यहीं से कैंडल ऊपर वापस रिवर्सल कर जाए, ट्रेड एग्जिट कर दो। इसको अपॉर्चुनिटी बोलते हैं। और अपॉर्चुनिटी जो लोग आज मैं आपको कुछ स्ट्रैटेजी शेयर करता हूँ जो स्ट्रैटेजी खुद भी यूज की जाती है और बहुत ही ईजी है, बहुत रॉकेट साइंस नहीं है, सिंपल सी बात है। सबसे पहली बात आती है जब हम Forex market की बात कर रहे हैं तो यहाँ पे कुछ कॉन्सेप्ट समझ लो। आप में से काफ़ी सारे लोग ऐसे हैं जो इस चीज़ में कंफ्यूजिंग काफ़ी ज़्यादा फील कर रहे हैं। बताना चाहूँगा जो Forex market है, फोरेक्स का मतलब ही हो जाता है कि एक देश की करेंसी को दूसरे देश की करेंसी से कंपैरिजन किया जाता है और जो वहाँ पे एवरेज प्राइस आता है उसके ऊपर जाने पर हम उसको बाय करते हैं और उसके नीचे जाने पर हम उसको सेल करते हैं। मार्केट साइडवेज हो जाए ना तो इंटरनेशनल Forex market में आप पैसा नहीं कमा सकते हो, ये सबसे बड़ी प्रॉब्लम की बात हो जाती है। मैं फिर बोलूंगा प्रॉब्लम की बात हो जाती है। क्यों? क्योंकि अगर आप फोरेक्स इंटरनेशनल कर रहे हो तो वहां पे तो पैसा नहीं बनता, बट इंडियन मार्केट में जिसको हम बोलते हैं क्या, करेंसी मार्केट, CurrencyTrading मार्केट में एक ज्यादा पॉजिटिव फैक्टर यह है कि आप यहां पर भी पैसा कमा सकते हो, ऊपर जाने पर, नीचे जाने पर, और मार्केट साइडवेज जो है तब भी। तो ज्यादा प्रॉफिटेबल मेरे हिसाब से अभी के टाइम पर जो चीजें हो रही है वो इंडियन मार्केट में अगर आप काम करते हो तो इंडियन मार्केट की जो करेंसी मार्केट है वो सबसे बेस्ट मार्केट काउंट होगी इन तीनों कंडीशन में पैसा कमाने के लिए। काफी सारे लोग यहाँ पे ये भी कंफ्यूज्ड हैं कि वहां पर आप देखते हो कि वहां पर ना इंटरनेशनल Forex market के अंदर जब हम काम करते हैं तो हम सॉफ्टवेयर यूज करते हैं एम टी फोर या फिर एम टी फाइव। आपको बताना चाहूंगा ये तो केवल टर्मिनल है, समझ रहे हो, ये केवल सॉफ्टवेयर्स हैं, इनके पीछे बैक एंड में जो कनेक्टिविटी होती है उसको बोलते हैं ब्रोकर। अब आपका ब्रोकर सोचो अगर इंडियन होगा तो वहां पर तो आप क्रूड ऑयल में काम करोगे तो वो फोरेक्स में काउंट नहीं होगा, उसको कमोडिटी मार्केट में ही काउंट किया जाएगा। जो भी नेचुरल प्रोडक्ट होता है वो फोरेक्स में कैसे आ सकते हैं, सोचने की बात है। तो यहां पर भी काफी लोग कंफ्यूज थे, तो इसका भी दिमाग में से निकाल लीजिए कि ब्रोकर पे डिपेंड करता है कि हम M T four, M T five में क्या क्या चीजें कर सकते हैं। कल को मैंने मान लीजिए यहाँ पर अपना ब्रोकर कनेक्ट कर दिया लाइक एलिस ब्लू या जीरोधा या अपस्टॉक्स, देन उस कंडीशन में हम तो वहां पे M T four, M T five software को यूज करते हुए हम लोग वहां पे स्टॉक्स में भी एंटर कर सकते हैं। तो क्या उसको भी आप फोरेक्स बोलना चालू कर दोगे? नहीं। तो फोरेक्स क्या है? फोरेक्स CurrencyPairs होते हैं और आप इंटरनेशनल मार्केट में देखो तो 60 प्लस पेयर्स के अंदर आप इजीली काम कर सकते हो और वहां पर 24 इंटू फाइव डेज काम किया जाता है, क्योंकि वहां पेयर में जो काम किया जाता है वहां पे कह सकते हो सेशंस में काम होता है। बट हमें उस रास्ते पे जाना नहीं है, केवल इंफॉर्मेशन पता होनी चाहिए कि भाई वो है क्या, दुनिया में ऐसी भी चीज है। हमारे लिए मोस्ट इंपॉर्टेंट यहाँ आ जाता है। आइए मैं यहाँ की कुछ स्ट्रैटेजी आपको शेयर करता हूँ और वो पेयर जो दोनों जगह पे सेम है ना, जिनके अंदर हम काम कर सकते हैं, उसके बारे में आज मैं डिस्कशन करने वाला हूँ। बहुत ही सिंपल स्ट्रेटेजी है, वो भी समझाने वाला हूं। देखो यहाँ पे समझो कि लाइक फोरेक्स इंटरनेशनल वाला, जब मैं फोरेक्स लिखता हूं तो समझ जाया करो कि इंटरनेशनल वाले की बात कर रहा हूं मैं, और जब मैं करेंसी लिखता हूं तो समझ जाया करो कि इंडियन मार्केट वाला बात कर रहा हूं, जिसमें कि हमारे कंडीशंस क्या हैं, RBI approved plus SEBI registered, यही तो कंडीशन होती है, यही चीजें आती हैं। हम यहाँ पे तीन पेयर की बात करेंगे, जैसे GBP USD, JPY USD and euro USD. ये तीनों के तीनों पेयर ना ऐसे पेयर हैं जो कि दुनिया में सबसे ज्यादा ट्रेड किए जाने वाले पेयर होते हैं। बट आप में से काफी सारे लोग देखते होंगे कि जब हम इंडियन मार्केट में बात करते हैं, जैसे कि हम अपना ब्रोकर यूज करेंगे, जैसे कि हो गया हमारा जीरोधा, अपस्टॉक्स या फिर एलाइज ब्लू। इंडिया में इन वाले पेयर में ज्यादा काम नहीं किया जाता। पता है क्यों नहीं किया जाता? क्योंकि इंडिया में करेंसी मार्केट या Forex market के बारे में ज्यादा किसी को पता ही नहीं है। क्यों नहीं पता? अब मुझे नहीं पता इस बारे में क्यों, या तो उनको बताया नहीं जाता या फिर वो पता नहीं करना चाहते। तो इन वाले पेयर में दुनिया में सबसे ज्यादा ट्रेडिंग की जाती है। इन तीन पेयर्स के अंदर सबसे ज्यादा पेयर जो है, वॉल्यूम जो है इनमें मिलती है। बट कमाल की बात है, इंडिया में ना तो ज़ीरोधा इसको अलाउ कराता, जबकि ये पेयर लीगल होते हैं, सेबी और आरबीआई अप्रूव्ड पेयर है, ना ही यहाँ पे अपस्टॉक अलाउ कराता। अगर आपको इन पेयर में काम करना है ना तो यहाँ पे एलिस ब्लू एक ऐसा ब्रोकर है जो ये अलाउ कराता है। आप जाके इजीली नीचे लिंक दी है, अकाउंट ओपन करके इनमें भी काम कर सकते हो। अब बात आती है काम करे तो करे कैसे। देखो दोस्तों, अगर आप चाहते हो कि मुझे लॉन्ग टर्म में काम करना है, मेरे पास में काफ़ी सारे क्लाइंट होते हैं, वो कहते हैं भाई हम तो स्टूडेंट हैं या फिर हम बेसिकली काम कर रहे हैं, अपना बिजनेस रन कर रहे हैं, हमारे पास में इतना समय ही नहीं है कि हम बैठकर ट्रेडिंग कर पाएँ, और स्पेशली इंट्राडे ट्रेडिंग तो वो कर ही नहीं पाते। तो उस कंडीशन में मैं आपको बोलना चाहूँगा, आप क्या कर सकते हो, आप डायरेक्टली क्या कीजिए, जैसे कि यहाँ पे देखो, यहाँ पे मैंने क्या किया, यहाँ पे अभी मैंने ऑन किया है लाइक फोरेक्स फैक्ट्री। यहाँ पे आप क्या करोगे, सबसे पहले जो फालतू के यहाँ पे है ना, फोरेक्स फैक्ट्री ओपन करने के बाद में आपको क्या करना है ढंग से समझना। मैं बहुत इजीली समझाने की कोशिश करूंगा ताकि आपको एक कॉन्सेप्ट क्लियर हो जाए। पहली बात तो काफ़ी सारे लोग कंफ्यूज हैं, मुझे कॉल भी किया गया कि भाई फोरेक्स फैक्ट्री पे जो क्रूड ऑयल है उसकी न्यूज़ कहाँ से आएगी। भाई ये फोरेक्स रिलेटेड न्यूज़ है, तो फोरेक्स के अंदर वो चीज़ आती नहीं है, तो उसकी न्यूज़ यहाँ पे आप कैसे देख पाओगे? कॉमन सी बात है, वो न्यूज़ आपको कहाँ पे दिखेगी, जहाँ पे कमोडिटी मार्केट के बारे में सारी बातें आती होंगी। तो डिफरेंट डिफरेंट वेबसाइट्स होती हैं, आप चाहो तो मैं कमोडिटी मार्केट के ऊपर भी आपको कंटेंट प्रोवाइड कर सकता हूँ, नीचे कमेंट करके बता देना। अब जैसे मैंने आपको बोला हमें किन पे ध्यान देना है, जैसे ये चार पेयर हैं, हम लोगों को तो केवल इन पे भी ध्यान देना है। सब पे काम जो करता है ना वो कहीं पे काम नहीं करता। यूरो, जीबीपी, जेपीवाई और यूएसडी, मैंने इसको फिल्टर किया, जो भी इंपॉर्टेंट न्यूज़ वगैरह होती है ना वो यहाँ पे आ जाएगी। न्यूज़ कैसे यूज़ करते हैं वो आपको मैंने बताया हुआ ही है। यहाँ पे जी ट्वेंटी का भी आ गया, यहाँ पे कॉमन सी बात है क्या क्या चीज़ें हो सकती हैं, वो बात की बातें हैं। हम क्या करेंगे, हम नॉर्मल इंडिकेटर यूज़ करेंगे। देखो मैं आपको बताना चाहूँगा, दुनिया में बहुत सारे ऐसे ट्रेडर हैं जो कि स्विंग ट्रेड लेते हैं, पोजिशनल ट्रेड लेते हैं। उनके ट्रेड लेने का लॉजिक ना बहुत ही सिंपल से होते हैं। सिंपल लॉजिक मीन्स कह सकते हो बहुत ही सिंपल इंडिकेटर। जैसे मैंने यहाँ पे क्या किया, मैंने वन डे के टाइम फ्रेम के ऊपर 200 डेज मूविंग एवरेज लगाया और मैं ये मानकर चल रहा हूँ कि जब 200 डेज के ऊपर ये होगा तो हमारा जो 200 डेज मूविंग एवरेज होगा वो वर्क करेगा सपोर्ट की तरह, वो वर्क करेगा सपोर्ट की तरह। और जब ये बेसिकली अब ये इसके ऊपर आ चुका है तो ये कैंडल नीचे बन चुकी है। अब क्या है, नीचे डाउन ट्रेंड में कंटिन्यू है। अब ये वर्क करेगा कैसे, रेजिस्टेंस की तरह। इतना सा कॉन्सेप्ट अगर आप लेकर भी चलते हो ना, तब भी आप यहाँ पे प्रॉफिटेबल रह सकते हो। कब तक, जब तक 200 डेज के ऊपर है तो आप केवल और केवल बाय वाली ट्रेड लोगे, 200 के नीचे है डाउन ट्रेड लोगे। पहला पॉइंट। आप कहोगे कैसे, अब कैसे की बात की जाए तो आप इंट्राडे में कर सकते हो, चाहो तो स्विंग ट्रेड ले सकते हो।
डिपेंड आपके ऊपर करता है। अभी आपने वन डे पे देख लिया भाई 200 डेज के नीचे आ चुका है, तो मेरा कहना है कि भाई डाउन ट्रेंड में जा चुका है। अब आप इसको different different point of view से कर सकते हो। लाइक आप यहाँ पे नॉर्मली फोर आवर का टाइम फ्रेम यूज करना, हम लोग खुद यहाँ पे फोर आवर यूज करते हैं। इंटरनेशनल मार्केट में जब भी काम किया जाता है फोर आवर के टाइम फ्रेम को यूज करते हुए, लाइक डाउन ट्रेंड है तो डाउन में सेल करके चलो, अप ट्रेंड है तो अप करके चलो। कॉमन सा कॉन्सेप्ट, बहुत सिंपल चीज है। आप में से बहुत सारे लोग बोलेंगे बस भाई इतनी ही चीजें होती हैं, तुम कॉम्प्लिकेट करना चाहते हो इसको कर लो, हमारे अपना क्या जाता है, कॉमन सी बात है। आप देख रहे हो प्रॉफिट आना चाहिए, मेन चीज है प्रॉफिट आना, मेन चीज ये आ जाती है। और यहाँ पर फोरेक्स में ना सबसे अच्छी बात पता है क्या होती है, जब कोई ट्रेंड एक चीज पे चलता है ना, एक डायरेक्शन में चलता है, तो वो सालों चलता रहता है। आप देखो पूरा 2023 कंप्लीट होने वाला है, नौवां महीना आ चुका है और पूरा का पूरा पूरा का पूरा एक अप ट्रेंड में था। ऐसे ही आप जीबीपी यूएसडी की बात करेंगे तो यहाँ पे आप देखोगे यहाँ पे भी अभी ये सपोर्ट को टच करने वाला है। मैंने बोला ना 200 डेज मूविंग एवरेज सपोर्ट और रेजिस्टेंस की तरफ वर्क करता है। और इंडिया में बाहर के जो ट्रेडर हैं या फिर कहीं के भी ट्रेडर हों, वो 200 डेज की बहुत ज़्यादा रेस्पेक्ट करते हैं। जो लोग TechnicalIndicators को जानते हैं ना, उनको पता होगा कि 200 डेज कितना पावरफुल इंडिकेटर काउंट होता है जब हम बात करते हैं ओवरऑल ट्रेंड आइडेंटिफिकेशन करने के लिए। और ये सच है, बहुत सारे लोग कहेंगे अजी कैसे भाई, कैसे तो देखो अतरंगी इंडिकेटर पे एंटर नहीं करना है, मैं लॉजिक को समझा दूंगा अभी। यहाँ पे भी आप देखोगे इजीली ये चीज़ की जा सकती है। अब क्या है, हाई प्रोबेबिलिटी है कि यहाँ पे सपोर्ट पे टच करे और ये वापस अप ट्रेंड में कंटिन्यू रहे, वरना कैंडल अगर 200 डेज के नीचे बन जाती है तो अपना आप एग्जिट कर सकते हो, नो प्रॉब्लम। आपको ट्रेंड पता लग गया, इससे ज़्यादा आपको चाहिए क्या, ये बताइए मुझे। ऐसे ही आप देखोगे यूएसडी जेपीवाई की बात करें, यहाँ पे भी 200 डेज के ऊपर कैंडल बनी, एंटर करो, एंटर बनने के बाद में प्रॉफिट गेन करो, लाइक सपोर्ट की तरह काउंट करेगा और रेजिस्टेंस की तरह काउंट करेगा, और ये एक बार नहीं हर बार काउंट करेगा। बहुत सारे लोग ऐसे होंगे जो यहाँ पे ज्ञान पे लेंगे, क्या कहेंगे अजी ये तो बहुत दिनों बाद एंट्री बनती है। भाई तुमको दिक्कत क्या है, तुमको ट्रेंड अगर पता लग गया ना कि ट्रेंड अप है तो भाई यही एक बहुत बड़ी बहुत बड़ी सक्सेस काउंट होती है अगर आपको किसी चीज़ के ट्रेंड के बारे में आइडेंटिफिकेशन करना आ जाए। और इससे आसान तरीका मुझे नहीं लगता कुछ होता होगा, और इससे आसान तरीका मैं यूज़ करना भी नहीं चाहता, मेरे लिए ये बहुत है, मैं खुद इसको यूज़ करता हूँ, मैं आपको खुल्लम खुल्ला कह रहा हूँ। बहुत सारे लोग कहेंगे बस इतनी सी बात ट्रेंड आइडेंटिफिकेशन करना, भाई उस पर टिके रहना सबसे ज़रूरी बात है। जब कैंडल यहाँ पे आएगी ना, कोई भी यहाँ पे एंटर नहीं करेगा, क्यों? उसकी हवा गोल रहेगी, अगर गिर गया तो क्या होगा। यही तो रिस्क है, गेम तो यही है। कैलकुलेटेड रिस्क के बारे में मैंने लास्ट वीडियो में बताया था ना, वही चीज़ यहाँ पे इंप्लीमेंट होती है। आपको ये बात ध्यान रखनी है कि वन डे का टाइम फ्रेम है ये, लाइक ऐसा नहीं है कि वन मिनट का टाइम फ्रेम है। अगर आप प्रॉपर वे में काम कर रहे हो, आपको पता है कि आप क्या कर रहे हो, देन डेफिनेटली आप यहाँ पे एक लॉन्ग टर्म का प्रॉफिट गेन करने में ज़्यादा देर नहीं लगाओगे। ऐसे आप देखोगे जेपीवाई की बात करें, भाई जेपीवाई कितने दिनों से डाउन ट्रेंड में जा रखा है। अगर कोई पोपट यहाँ पर इसको बाय करने की कोशिश करेगा देन डेफिनेटली उसका चढ़ावा चढ़ना तय है ना, कॉमन सी बात आती है। और ये एक, एक दिन नहीं हो रहा है, ये एक दिन का थोड़ा ही ना है, ये बेसिकली रोज रोज थोड़ा ना हो रहा है। ये एक बार हुआ, ट्रेंड चेंज हुआ, ट्रेंड चेंज है तो अब डाउन ट्रेंड है।
जीबीपी की बात करें तो यहाँ पे भी आप देखोगे तो अभी की कंडीशन बात करें तो ये 200 डेज को सपोर्ट की तरह वर्क करने वाला है और यहाँ से अगर ब्रेक करता है देन डाउन ट्रेंड कंटिन्यू हो जाएगा। देखो इसमें कोई रॉकेट साइंस नहीं है, कॉमन सी बात है, इसमें आपको समझने का गेम है और कुछ भी नहीं है। जो इंसान इन चीजों को रूल्स एंड रेगुलेशंस को फॉलो कर रहा है भाई प्रॉफिट कमा रहा है, जो नहीं कर रहा है वो नुकसान खा रहा है। मैं इसमें कुछ भी बोलने के लायक देखो मैं कुछ बोलना भी नहीं चाहता, क्यों? जिसको करना है फॉलो वो करे, नहीं करना चाहता ना करे। अपने पापा का तो देखो कुछ जाना नहीं, किसी का भी कुछ नहीं जाना। मेन चीज़ है आप अपना समय बर्बाद कर दोगे। कभी भी ये बात ध्यान रखना, बहुत सिंपल चीज़ें ही हम लोगों को पैसा कमा के देती हैं। बहुत कॉम्प्लिकेटेड चीज़ें आप करोगे, जैसे देखो जीरो आईएनआर हो गया, क्या है, अब 200 डेज के नीचे कैंडल बनी है। अब कोई भी पोपट ऐसा नहीं होगा, लाइक कह सकते हो जो इसके अंदर बाय साइड पे सिग्नल पे काम करना प्रेफर करेगा। जब ये 200 के नीचे गया ना, अब क्या है, डाउन के चांस हाई है। तो कॉमन सी बात है, आप वेट करोगे, डाउन के चांस है तो क्या कर सकते हो, काउंटर ट्रेड लेके बैठ सकते हो, ये बहुत सारी चीजें कर सकते हो। और ये ऐसा नहीं है कि ये एकदम से एकदम से डाउन चला जाएगा। आप देख रहे हो अब डाउन गया, आराम से नीचे की तरफ आएगा, प्रॉफिट कमाओ, कोई दिक्कत नहीं है। ऊपर की तरफ आएगा, एग्जिट कर दो। अगर यहीं से कैंडल ऊपर वापस रिवर्सल कर जाए, ट्रेड एग्जिट कर दो। इसको अपॉर्चुनिटी बोलते हैं। और अपॉर्चुनिटी जो लोग लेना जानते हैं ना, अपॉर्चुनिटी वही ले सकते हैं। और जिनको नहीं पता ना अपॉर्चुनिटी कैसे ली जाती है, भाई उनसे कुछ ना होने वाला है, बात ध्यान रखना। उनके बस का कुछ है भी नहीं, वो तो केवल क्या कर सकते हैं, दूसरे को डिवैल्यूएट करने की कोशिश करते हैं कि भाई ऐसा है वैसा है, वरना वो कुछ नहीं कर पाएंगे। मैं शर्त ला के बोल सकता हूँ, यहाँ पे कोई रिकमेंडेशन नहीं है, प्लीज कोई अब दिमाग खुद चलाना। अभी डाउन ट्रेंड कंटिन्यू हुआ ना तो डाउन जाता रहेगा, कोई प्रॉब्लम की बात नहीं है। सिंपल सी बात है, क्योंकि करेंसी एक ऐसी चीज होती है, एक ट्रेंड पे जब चलना चालू हो जाती है ना, वो ट्रेंड में चलती रहती है। और जो इंसान ट्रेंड के साथ काम करेगा, बचपन से सुनते भी आ रहे होंगे अगर आप ट्रेडिंग करना चाह रहे हो कि भाई ट्रेंड इज योर फ्रेंड, और वो बिल्कुल करेक्ट बात है, और हम भी वही चीज़ करने की कोशिश कर रहे हैं। तो ये बात आपको दिमाग में बिठा लेनी है कि काम करने का तरीका बड़ा सिंपल होता है। और मैं तो इसको मैं इंप्लीमेंट करता हूँ इक्विटी स्टॉक्स के अंदर भी, देख रहे हो, आराम से एंटर करो। अगर मान लो मैं बोलूं आपको कैसे यहाँ पे कैसे गेम खेलूंगा, भाई देखो मैं आपको खुल्लम खुल्ला कह रहा हूँ, आप में से बहुत सारे लोग कहेंगे क्या ये भी आप यूज करते हो, भाई क्यों ना करूं, पैसे बनते हैं तो क्या दिक्कत है मुझे बताओ। असली गेम पता है किस चीज का होता है ट्रेडिंग में, TradingPsychology का। खरबूजे को देखकर खरबूजा रंग बदलता है ना, बात सुनी है ना। आप चार दिन चार ऐसे लोगों के साथ रहने लगो जो नेगेटिव बातें करें, पांचवें दिन तुम्हारे मुंह से नेगेटिव बातें निकलेगी। इसी तरीके से यार सिंपल चीजों पे है। मैं बेसिकली आपको बताना चाहूंगा लोगों की प्रॉब्लम। देखो मैं आपको एक चीज समझाता हूं, हम लोगों की आम जनता की प्रॉब्लम क्या होती है, पैसा कमाना है, समझ रहे हो? ये तो हुई आम जनता। मैं आप बताना चाहूंगा, मैं ऐसे लोगों को भी जानता हूं जिनके लिए प्रॉब्लम पता है क्या है, पैसा कमाने की टेंशन नहीं है उनको, उनको टेंशन है पैसा कमा लिया है इसको ठिकाने कैसे लगाना है, समझ रहे हो? ऐसे भी लोग इसी दुनिया में और इसी देश के अंदर अवेलेबल हैं, इस बात को ध्यान रखना। आप कहोगे कैसी बातें कर रहे हो, जी हाँ, हमारे लिए प्रॉब्लम यह है कि हमें पैसा कमाना है, है ना, यही तो प्रॉब्लम है। उन लोगों के लिए प्रॉब्लम यह है पैसे कमाने की दिक्कत नहीं है, उन्होंने इतने number of income sources create कर रखे हैं, इतने सारे सोर्सेज क्रिएट करे हुए हैं। रीजन है वो ईगो पे नहीं लेते अपनी बातों को। मान लीजिए किसी को ट्रेड करनी नहीं आती तो वो क्या करेंगे, ढंग के बंदे के पास जाएंगे और कहेंगे भाई तुम मेरे नाम से ट्रेड करो, या फिर बिजनेस देंगे, कोई भी बिजनेस हो सकता है, लाइक वो कोई भी बिजनेस होगा, उनसे बात करोगे ना, उनका माइंडसेट ही अलग है। उनका कहना है बेटा देखो हमको पैसा कमाने की टेंशन नहीं है। मैं बोला किस चीज़ की टेंशन सर? कहते हैं जो पैसा आएगा उसको ठिकाने कैसे लगाना है। ये भी एक बड़ी प्रॉब्लम है। अब देखो मजाक आता है ना, हंसी आती है सोचकर कि ऐसी बातें कर रहे हैं, बट वो रियलिटी है। इससे पता लगता है माइंडसेट, एक आम आदमी का माइंडसेट, एक ऐसे आदमी का माइंडसेट जो पैसे से काम कराना जान जाता है। आप देखोगे यहाँ पे क्या है, अगर मैं बोलूँ 200 डेज के ऊपर कैंडल बनी, अगर मैं यहाँ पे नॉर्मली क्या कर सकता था, मैं फ्यूचर को बाय करके चल सकता था। फर्स्ट ऑप्शन मेरे पास ये होता, ठीक। अपनी बुद्धि से काम करते आप, किसी के पीछे मत जाओ, खुद की बुद्धि लगाओ ना। दूसरी चीज मैंने देखा कि भाई बाय ट्रेंड है, ट्रेंड अप है, तो मैं क्या कर सकता हूं, मैं बार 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 क्या करूंगा, मान लीजिए यहाँ प्राइस है तो मैं यहाँ की पीई को सेल करूंगा, पीई को सेल करूंगा और उसके नीचे की पीई को बाय करूंगा। मैं कहता हूं जितनी बार भी आप ट्रेड करोगे ना, मैक्सिमम टाइम आप प्रॉफिटेबल रहने की हाई प्रोबेबिलिटी होगी। मंथली बेसिस पे गेम खेलते रहो, कोई दिक्कत नहीं आएगी। लॉस होने के चांसेस ना ना के बराबर काउंट होते हैं। सिंपल सी बात है, रूल्स एंड रेगुलेशंस को फॉलो करने पर। ये हेज पोजीशन होती है, कोई दिक्कत नहीं आती। ये कंडीशन इंप्लीमेंट करोगे, सेम चीज जब वापस लगे मुझे कैंडल भाई 200 डेज के नीचे बन गई, मुझे दिख रहा है अभी डाउन ट्रेंड जाना चाहिए एक महीने दो महीने के लिए, उस कंडीशन में मैं क्या कर सकता हूँ, सेकंड कंडीशन, मैं सेल पोजिशन नहीं लूंगा, वहां पर मैं सेल पोजीशन नहीं लूंगा। सिंपल सी बात है, बाकी लेना चाहे कोई ले सकता है अपनी क्षमता के हिसाब से, मैं तो नहीं लूंगा। बट यहां पर मैं क्या कर सकता हूं, सेकंड कंडीशन में यहां पे क्या बनाऊंगा, मैं सीई को सेल करूंगा और उससे ऊपर की सीई को मैं बाय करूंगा। ये गेम खेलकर भी मैं एक डिसेंट अमाउंट की लाइक कह सकते हो प्रॉफिट गेन कर सकता हूं। आप कहोगे बस इतना सा, जी इतना सही होता है। क्या चाहते हो आप? आप चाहते क्या हो? मार्केट को कॉम्प्लिकेटेड बनाना क्यों चाहते हो? खुद बुद्धि लगाओ ना। जब कोई चीज सीधी सीधी लाइक काम हो रहा है, सीधे तरीके से प्रॉफिटेबल आपको दिख रहा है, इस कंडीशन में देखो यहाँ पे जिसने यहाँ से एग्जिट कर दिया होगा उसकी जान बची होगी, जिसने यहाँ एंटर किया होगा उसने प्रॉफिट कमाया होगा। आप कहोगे ऐसा हो नहीं पाता, जी हो नहीं पाता, उसको कहते हैं साइकोलॉजी। जो इंसान इस चीज को समझ जाता है, जिसको पता है कि मैं क्या कर रहा हूं ना, उसके लिए काम करना ईजी हो जाता है। और जिसको पता ही नहीं बेचारे को, उसको डर रहेगा मार्केट यहाँ आ गई, उसको डर रहेगा गिर गया एक दिन में, तो भाई वो एक दिन नहीं है, वो इंडिया को रिप्रेजेंट करती है निफ्टी बैंक निफ्टी। आप इसको निफ्टी बैंक निफ्टी पे ही इंप्लीमेंट करके भी देखोगे ना, तब भी आपको यहाँ पे कह सकते हो निराश होने की कोई जरूरत नहीं पड़ेगी, प्रॉफिट में ही आप निकलने वाले हो, क्योंकि ओवरऑल आपको पता रहेगा कि मैं कर क्या रहा हूं। सिंपल सी बात है। आपको बात ध्यान रखनी है कि कोई भी स्टॉक हो, मैं खुद इस फंडामेंटल को यूज करता था जब मैं इक्विटी में काम करने की कोशिश करता था, अभी मैं करता ही नहीं हूं उसमें। नॉर्मली उसमें क्या होता है, अगर वो 200 डेज के नीचे कैंडल बनती है तो आपको अपनी ट्रेड क्लोज कर देनी है, सिंपल सी बात है। 200 डेज के ऊपर कैंडल आती है तो उसमें एंटर करके बैठ जाना है। ये सबसे इजी स्ट्रेट फॉरवर्ड कह सकते हो इन्वेस्टमेंट करने की प्लान है, और मैं कई बार बता भी चुका हूं। कुछ लोग कहेंगे वापस बता रहे हो, भाई वो चीज़ ही वही है, मैं खुद भी वही यूज करता हूं, ऐसा थोड़ा है ना छह महीने के अंदर मैं बदल जाऊंगा या मेरी स्ट्रेटजीज क्रिएट होना बदल जाएगी। काम करने का तरीका, माइंडसेट, पूरा का पूरा गेम है माइंडसेट का। बाकी आप खुद ब खुद हिसाब लगा सकते हो कि शेयर मार्केट में काम करने के लिए बुद्धि की जरूरत पड़ती है, पैसा तो खुद ब खुद आ जाता है जब आपको पता लगे कि मैं कर क्या रहा हूं। बहुत सारे लोग ऐसे हैं जो साइडवेज मार्केट में पैनिक में आ जाते हैं। मैंने बताया ना, साइडवेज मार्केट में आप ऑप्शन सेलिंग में काम कर सकते हो, बहुत सारे लोग ऑप्शन बाइंग करने की सोचेंगे कि 200 डेज के ऊपर भाई कैंडल बनी, हम ऑप्शन बाइंग करेंगे। उनकी खुद की श्रद्धा, उनकी जितनी बुद्धि, उस हिसाब से वो उसका उपयोग करेंगे। अब जिसको समझदारी से काम करना है, जो इंसान कह रहा है भाई मैं एक करोड़ का फंड लाया हुआ हूं, एक करोड़ का फंड मेरे पास पड़ा हुआ है, मुझे महीने के दो लाख या चार लाख रुपए मिल जाना, मैं खुश हूं, देन डेफिनेटली वो ये काम करे, कोई दिक्कत की बात नहीं आती। एक करोड़ के फंड पे महीने के चार पांच लाख रुपए निकल जाएं, एक डिसेंट अमाउंट काउंट होती है, ये कम नहीं है। मैं फिर बोलूंगा, आपकी बुद्धि के ऊपर डिपेंड करता है पैसा कमाना, नॉट पैसे के ऊपर डिपेंड करता है। अगर आपके पास आज पैसा नहीं है तो भाई कभी ना कभी तो आएगा, कॉमन सी बात आती है। जब आपके पास बुद्धि होगी तो पैसा पीछे पीछे खुद ब खुद चला चला आ जाता है। ये चीज़ आपने देखी भी होगी, हुई भी होगी आपके साथ, कईयों के साथ। सो ये तरीका हुआ। अब बात आती है, आप कहोगे भाई इतने बेसिक इंडिकेटर को आप क्यों यूज करा रहे हो अगर आप यहाँ पे बात कर रहे हो, तो मैं आपको बताना चाहूंगा, एक बात दिमाग लगाओ। नॉर्मल लाइफ में मेरे भाई क्या बोला जाता है कि आपका पड़ोसी का बच्चा, ठीक, आपके रिश्तेदार, आपकी जान पहचान के लोग क्या कर रहे हैं क्या नहीं कर रहे हैं, बोला जाता है ना, उनसे अलग चलो, भीड़ से अलग चलना सीखो। देखो यहाँ पे मैं उल्टा कर दूंगा उसको। अगर आप शेयर मार्केट में जो लोग सबके सब बड़े प्लेयर जो हैं वो कहते हैं भाई मार्केट ऊपर जानी चाहिए, मार्केट को ऊपर लेके जाना है, अगर आप इनसे अपोजिट जाने की सोचोगे ना तो भाई आपका घर भी चला जाएगा, आपका पैसा भी चला जाएगा, आप बर्बाद हो जाओगे। यहां पर क्या होता है, जो इंसान इनके साथ चलना सीखेगा वो पैसा कमाएगा। आम जिंदगी में हो सकता है कहा जाता है कि भाई दूसरों से अलग हटके सोचो और अलग हटके चलो, वो आम जिंदगी की बात है आम जनता के लिए। बट यहां पर बात की जा रही है फाइनेंशियल फ्रीडम की, तो ये बात ध्यान रखना, सबके सब जब साथ में चलता है ना तब ग्रोथ आती है। बिजनेस तभी ग्रो कर पाता है जब आप सबके साथ चलोगे। तो शेयर मार्केट में ये वाला रूल कभी इंप्लीमेंट मत करना कि मार्केट बहुत गिर गई, गिर गई, बहुत गिर गई, अब तो अब मैं इसको बाय कर लेता हूं, ऊपर उठेगी। यहाँ सबसे बड़ा पोपट कटता है और आपने फील भी किया होगा, ऐसा ही होता है। अगर किसी चीज का ओवरऑल ट्रेंड, जैसे कि यहाँ पे कोई भी स्टॉक पकड़ लो, मान लो मैं बोलता हूँ मेरा सबसे प्यारा, आपका प्यारा, हमारा प्यारा कौन सा है, एसबीआई, मुझे बहुत पसंद आता है, जबकि मैं इसमें काम नहीं करता हूँ। यहाँ पे आप देखोगे तो एसबीआई का दिख रहा है कि भाई वन डे के टाइम फ्रेम पर अभी 200 डेज के ऊपर है, तो मैं कोशिश करूंगा बार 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 यहाँ पर बाय ट्रेड लेने की, ठीक है। अगर ये 200 डेज के नीचे होता देन उस कंडीशन में मैं क्या करता, बार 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 सेल ट्रेड लेने की। ये फंडामेंटल कॉन्सेप्ट यूज करते करते आप देखोगे तो कहाँ से एंट्री बन रही है इसके अंदर, अप्रोक्स दो सौ पंद्रह रुपए से एंट्री बन रही है और आज इसकी हालत ऐसी हो चुकी है, कहाँ खड़ा हुआ है, बिल्कुल दो सौ पंद्रह से आप देखोगे तो अप्रोक्स 640 तक होके आया, 615-20 तक होके आया, देख रहे हो। तो अगर आप केवल इस लाइन के बेस पर भी इन्वेस्टमेंट करते हो ना, मैं कोई इन्वेस्टमेंट की यहाँ पे कह सकते हो कोई वो नहीं चीजें नहीं कर रहा हूं, मैं सेबी रजिस्टर्ड नहीं हूं, मैं केवल अपने personal point of view share कर रहा हूं। आप इसको बैक टेस्ट करो, देखो किसी पे भी भरोसा एकदम नहीं करना चाहिए, बैक टेस्ट करो कि यार अगर 200 डेज के नीचे आते ही, देख रहे हो यहाँ पे 200 डेज के नीचे कैंडल बनते हैं ना, मैं ट्रेड एग्जिट कर दूंगा। तो आप कहोगे यहाँ एंटर हुआ, यहाँ एग्जिट हुआ, होने तो अपने पापा का क्या जा रहा है भाई, तुमको बड़ा प्रॉफिट गेन करना है तो ये छोटी छोटी चिंदी चोरी से डरोगे, सोचने की बात है ना। लोग अगर ये सोच के डरेंगे कि बीस रुपए चालीस रुपए एक्स्ट्रा लग जाएंगे, भाई तुमसे ना हो पाएगा, तुम कहां आ गए ट्रेडिंग के अंदर। ये बात दिमाग में रखो। जिसने 200 डेज के नीचे कैंडल बनते ही इसको कह सकते हो तीन सौ बारह रुपए के ऊपर एग्जिट किया होगा, उसको नुकसान होने के चांसेस ना के बराबर होंगे। और इसने टच किया है एक सौ पचास का प्राइस भी कोविड कंडीशन में, और कोविड कंडीशन में सबको पता है कि बैंकों का कोई बुरा हाल नहीं हुआ था। जब व्यापार नहीं होगा तो कॉमन सी बात है भाई बैंकिंग सेक्टर के जो स्टॉक्स है वो डाउन हुए, और ये ये नहीं सब डाउन हुए। अभी की बात करें आप देख सकते हो भाई कॉमन सी बात है, अप ट्रेंड है तो हम बाय करके चलेंगे और डाउन ट्रेंड है तो हम सेल करके चलेंगे। सिंपल फंडामेंटल कॉन्सेप्ट, ये चीज आप इन्वेस्टमेंट के लिए इंप्लीमेंट कर सकते हो अपने फाइनेंशियल एडवाइजर से एडवाइस लेकर, वरना खुद की बुद्धि लगाकर दो चार दस बीस जितने भी शेयर में करना चाहते हो। यह है काम करने का बहुत ही सेफ सिक्योर तरीका। बट अभी मैं इसमें काम क्यों नहीं करता हूं, क्योंकि मैं इक्विटी में काम करना पसंद नहीं करता, क्योंकि यहाँ पे आरओआई जो है बहुत ही कम होता है। दूसरी चीज है विनिंग प्रोबेबिलिटी बहुत कम है, केवल 20% चांस है कि आप जीतोगे, तो मैं तो नहीं खेलना चाहता 20% वाला गेम। प्लस आप में से जो मैं बता रहा था आपको कि भाई बहुत सारे लोग सोचेंगे कि आप बहुत बेसिक इंडिकेटर्स पे क्यों फोकस करते हो। देखो मेरे भाई, मैंने एक चीज नोटिस किया मार्केट के अंदर काम करने से कि मार्केट में वो इंसान ज्यादा पैसे कमा पाएगा जो बिल्कुल बेसिक चीजों पे फोकस करके जाएगा। ठीक है, बहुत सिंपल चीजें हमें पैसा कमा के देती हैं, बट हम लोग क्या करते हैं, हम सोचते हैं अरे यार ये तो इतनी ईजिली अवेलेबल हो गया, ऐसे इजीली अवेलेबल हो गया, ये कैसे बिजी हो सकता है। समझ रहे हो, ये चीजें आती हैं। जैसे आप मान लीजिए किसी से बात करते हो तो आपको लगता है कि यार ये बंदा तो मुझसे बात कर रहा है, ये तो खाली बैठा हुआ है, इसकी तो कोई वैल्यू नहीं है। वही चीज यहाँ पे आती है जो सिंपल चीजें होती हैं। मूविंग एवरेज की बात करें, मूविंग एवरेज दुनिया का हर ट्रेडर जो भी होगा, चाहे वो स्टार्टिंग करे चाहे कुछ करे, उसको मूविंग एवरेज की पावर पता होगी। मूविंग एवरेज एक ऐसा इंडिकेटर है जो कि सपोर्ट और रेजिस्टेंस दोनों को आइडेंटिफाई कर देता है, ठीक है, और दोनों को आइडेंटिफाई करने के बाद में आपको बताता है कि करना क्या चाहिए। अब बहुत सारे लोग यहाँ पे डिफरेंट डिफरेंट नंबर यूज कर सकते हैं। कुछ लोग ऐसे अतरंगी होते हैं, मेरे पास आए हुए हैं 189 डेज, 231 डेज, ठीक, लाइक बर्थ डेट के बारे में निकालते हैं कि भाई लाइक नाइनटीन लाइक वन, ठीक, सिक्स ट्वेंटी वन, समझ रहे हो। ये हुआ मेरे साथ, मैंने देखा क्लाइंट आता है, कहता है भाई मैं 312 पे काम करता हूं, 312 और तीन सौ पचानवे। आई वाज की यार है क्या, पागल आदमी है क्या, क्या कहना चाहता है, ये कौन सा नंबर होता है, ये कौन सी डेट ऑफ बर्थ निकाल के ले आया भाई। तो कहता है इसका कॉम्बिनेशन मेरे लिए लकी है, ये नंबर मेरे लिए लकी है। अब ऐसी सोच के साथ आप मार्केट में आओगे तो भाई तुम्हारा तो कटना तय है पोपट, ठीक है। ये हमें नहीं करना है। हमें ये बात ध्यान रखनी है कि एक नया इंसान जब शेयर मार्केट में आता है मेरे भाई, तो उसको क्या होता है, उसको ज्यादा बातें पता नहीं होती। तो सोचो, जैसा अभी मैंने आपको बताया कि शेयर मार्केट में वो इंसान पैसा कमाएगा जो सबके साथ में एंट्री करेगा। मान लो यहाँ एंट्री की और यहाँ तक के प्रॉफिट गेन किया, सबके साथ हुआ, एग्जिट करके निकल गया वो। अगर आप अपनी एक्यूरेसी बढ़ाना चाहते हो ना, देखो मैंने दो तरीके बताए थे, या तो आप अपना बेसिकली टारगेट को छोटा कर दो, टारगेट को जितना आप छोटा रखोगे उतनी आपकी एक्यूरेसी हाई हो जाएगी। समझ रहे हो? अगर आप देख रहे हो कि वन डे के टाइम फ्रेम पर मैंने देखा है कि भाई अगर मैं 200 डेज को यूज करता हूं मूविंग एवरेज को, जैसे ही 200 डेज के ऊपर कैंडल बनती है, अगर कोई स्टॉक पाँच सौ रुपए का है तो उसके अंदर इजीली 10 पॉइंट की मूवमेंट आ जाती है। आपको कंफर्म है कि आपने स्ट्रेटेजी चेक की हुई है तो आप वहां पर ज्यादा दाव लगाओगे ना बार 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 बार, देन आपकी जो टारगेट है वो तो छोटे है, मैं एग्री करता हूं, बट प्रॉफिट होने की प्रोबेबिलिटी इतनी हाई हो जाएगी कि आप 10 में से हो सकता है कभी कभी 10 में से 10 ट्रेड के अंदर प्रॉफिट गेन कर जाओ। यह है काम करने का असली तरीका। अब मुझे पता लगा 200 डेज के ऊपर है और मेरा अप ट्रेंड है, तो मेरी प्रोबेबिलिटी ये होगी कि मैं बार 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 बाय साइड पर ट्रेड करूं, ताकि जब भी मैं ट्रेड करूं अगर गिर भी जाए तो मैं एवरेज करके बाय पे आऊंगा, तो ऊपर आने पर मुझे इजीली मैं उसको एवरेजिंग की मदद से या मेरा टारगेट जो होगा वो छोटा रख के मैं प्रॉफिटेबल वहां से निकल सकता हूं। यह है काम करने का तरीका। आपको टारगेट बहुत बड़े-बड़े नहीं चाहिए होते मेरे भाई, आपको ध्यान ही रखना है जितना छोटा टारगेट उतना ज्यादा प्रॉफिटेबल होने के चांसेस। और जब आम आदमी, एक नया इंसान, देखो शेयर मार्केट में हर रोज नए लोग जुड़ रहे हैं ना, बहुत सारे लोग ऐसे होते हैं सालों मेहनत करने के बाद में जब जाके वो प्रोफेशनली कह सकते हो कि वो कुछ पैसा कमा पाते हैं कि हाँ भाई मार्केट ने हमें कुछ दिया, क्योंकि हमने मार्केट को अपना समय भी दिया, पावर भी दी और एनर्जी भी दी। अब बात आती है कोई नया इंसान होगा, उसको एकदम से कोई ये तो नहीं बताएगा अतरंगी नंबर की 189 एक लकी नंबर होता है जी, इसका नंबर ऐड करोगे तो 18 बैठेगा जी, ये बहुत अच्छा होता है, ऐसा तो कोई बेवकूफी वाली बातें नहीं करेगा कोई आते ही। उसके दिमाग में क्या होगा कि जनता क्या यूज करती है। सबसे popular 200 days moving average for trend identification, मैं खुद इसको यूज करता हूं। कोई कहे बता रहे हो, हाँ जी बता रहा हूं, गलत क्या है इसके अंदर, सिंपल सी बात है, मैं खुद यूज करता हूं। एंड मेरी कोई भी वीडियो देख लीजिए, मैं कोई अतरंगी इंडिकेटर को बताता भी नहीं हूं। क्यों भाई, मैं जब खुद वो यूज नहीं करता, मैं अपने सब्सक्राइबर्स को वो कैसे यूज करा सकता हूं? सिंपल सी बात है ना, मैं खुद उसको यूज करता हूं तो मैं दूसरे को कुछ और क्यों बताऊंगा। और यहां पर मेरा वो कोई बिजनेस मॉडल ऐसा है ही नहीं कि मुझे बहुत सारे लोगों के साथ में जुड़ना है। मेरा मानना है जितने हैं उनके अंदर कुछ ना कुछ चेंजेस आने चाहिए। मेरा जो कमेंट बॉक्स है वो पॉजिटिव कमेंट से भरा रहेगा ना, तो मेरे अंदर रात को काम करने की एनर्जी की 2 बजे भी मैं काम कर रहा हूँ, वीडियोस क्रिएट कर रहा हूँ या स्ट्रेटेजीज डेवलप कर रहा हूँ, देन डेफिनेटली वो ग्रो करेगी करेगी, है ना, सामने से मोटिवेशन मिलता है। तो मेरे भाई मैं खुद इसे यूज करता हूँ, आप भी इसे करो। आम जनता जो होती है वो आम इंडिकेटर यूज करती है। अगर आप कोई अतरंगी सा इंडिकेटर लाओगे कि यहाँ पे, यहाँ पे, यहाँ पे और यहाँ पे ये 4 इंडिकेटर हैं, इनको कंबाइन करके एक इंडिकेटर बनाओ और बाय सेल का सिग्नल आना चाहिए। अब आप खुद सोचो, पूरी जनता को थोड़ा ना पता है कि आपने यहाँ पे कोई अतरंगी सा इंडिकेटर बनाया। आप अपने अतरंगी से इंडिकेटर को देख के खुशी मना रहे हो क्योंकि आपने उसको बनवाने के लिए 20,000 का फटका खाया है, है ना। उस कंडीशन में आपको पता है कि मेरे इंडिकेटर के द्वारा भाई यहां से यहां एंट्री होने को आ रही है। सोचो कोई एंट्री ही यहाँ पे कर रहा है, आप यहाँ पे एंट्री कर रहे हो, यहाँ पे कर रहे हो, कोई फर्क नहीं पड़ता, ठीक है। वो चीजें फालतू की बेवकूफ़ वाली बातें हो जाती है कि ये कर लो वो कर लो। असली गेम है सिंपल इंडिकेटर को फॉलो करना होता है, अपनी साइकोलॉजी को डेवलप रखना होता है, एंड देन उसके बाद में आप किसी भी जगह से कहीं पे भी पैसे बना सकते हो। बात ध्यान रखना, चाहे वो यूरो हो, चाहे वो जीबीपी हो, चाहे वो यूएसडी जेपीवाई हो, चाहे वो जेपीवाई आईएनआर हो, कोई वो जीबीपी आईएनआर हो, चाहे वो यूरो आईएनआर हो, चाहे वो USDINR हो, वो आप पे डिपेंड करता है कि भाई आप क्या सोचते हो, आप किस तरीके से काम करते हो, सारा गेम आके वहां पे आके टिक जाता है। I wish यहाँ तक की बातें क्लियर हो गई होगी। अगर क्लियर हो गई होगी तो बेसिकली नीचे कमेंट करके बता सकते हो कि भाई जो बातें मैंने बताई क्या वो आपको समझ में आई, और नहीं आई कोई क्वेश्चन है तो ये नंबर है nine eight three seven four eight two eight nine zero. Second number है eight zero seven seven five two one zero four three. इनमें से किसी भी नंबर पे आप हाई करके मैसेज करना, मेरी तरफ से एक मैसेज आपको जाएगा, वहाँ पे आपको जो भी चीज़ें क्वेश्चंस होंगे आप पूछ सकते हो, मैं या मेरी टीम आपको तुरंत रिप्लाई करेगी, ठीक है। एंड आप चाहें तो मैं नीचे डिस्कॉर्ड की एक लिंक दे रहा हूँ। डिस्कॉर्ड एक ऐप है जहाँ पर हम लोग लाइक कह सकते हो ट्रेड्स में वर्क करते हैं, आप चाहो वहाँ पे ज्वाइन कर सकते हो। नीचे मैंने लिंक दी है, पिन कमेंट में मैंने बेस्ट थ्री बेस्ट डीमेट अकाउंट की लिंक भी दी है। अगर आप कोई भी नया है और शेयर मार्केट में एंटर करना चाहता है देन डेफिनेटली नीचे जाके लिंक पे क्लिक करके एलिस ब्लू अगर आप करना चाहो, एलिस ब्लू जिसके अंदर आपको सातों के सातों CurrencyPairs के अंदर काम करने के लिए मिल जाता है, वहां पे आप अपना अकाउंट ओपन करके यहाँ पे मैसेज कर सकते हो। आपको फ्री ऑफ कॉस्ट यहाँ पे एक ग्रुप के अंदर भी ऐड किया जाता है जहाँ पे कह सकते हो एजुकेशनल पर्पज के लिए ट्रेड्स शेयर भी की जाती हैं पेपर ट्रेडिंग करने के लिए, ताकि आपके अंदर वहाँ पे कॉन्फिडेंस बिल्ड हो पाए। I wish यहाँ तक की बातें क्लियर हो गई होगी। मिलते हैं नेक्स्ट इंपॉर्टेंट वीडियो के अंदर। इसी के साथ आज की वीडियो मैं बंद करता हूँ।